सांट टेस्ट, क्यामरा टेस्ट, ब्राइटनेस टेस्ट, वीडियो क्यामरा टेस्ट एज अब करते हैं गेमिंग टेस्ट किस फोन की बात कर रही हूं मैं? यह एक नया फोन आया है ओपो का निव पॉडल 859 5G, New Launch कितने का है यह फोन? 14,999 क्या आप इंटरस्टेड हैं इसके बारे में? क्या आप जानना चाहते हैं कैसा है यह फोन? क्या आप इसे अफोर्ड कर सकते हैं? क्या आपके बजट का है यह फोन? क्या आप जो फीचर्स देख रहे हैं इसके अंदर है? क्या यह आपके लिए सही है यह नहीं? इसके लिए आपको देखनी होगी मेरे वीडियो लास्त तर्ट जिसमें मैं बताने जा रहे हूं इसके प्रोस एंद कॉन्स एंद साथ में करने वाले हैं हम इसकी अंदबॉक्सिंग तो प्लीज वाँच माइ वीडियो तिल दे लास्त अगर आपको मेरे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट वेल्कम तो मैं चैनल टेकी गर्ल पावर्ट बायर में से आई और आएंड टेकी गर्ल तो आज हम दिस्क्स करने वाले हैं ओपो के न्यू लांच के बारे में ओपो A59 5G मॉडल तो मैं करूंगे आपके सामने उसकी अनबॉक्सिंग तो चलिए करते हैं शुरूप यह देख सकते हैं मेरे हाथ में है ओपो का A59 5G मॉडल यह है बॉक्स वाइड कलर का बॉक्स है और आप देख सकते हैं इस पर लिखा है ओपो A59 5G with black color यहां पर लिखा है ओपो का लोगो इसके साथ यह है इसका साइड पार्ट अब देख सकते हैं ये है इस तरफ का side part करते हैं हम अपने unboxing की start तो ये खोला मैंने box आप लोगों के लिए वाव ये है हमारा OPPO का box और आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है OPPO और इसके अंदर क्या है let's start यह आप देख सकते हैं इसमें है SIM के लिए यह पिन जिससे आप SIM डाल सकते हैं साथ में है यह safety guide जिसमें की आपको बताएंगे कि क्या safety measures है इसके अंदर safety and security के information दे दिया है आपको किस temperature पे आपको phone को charge करना है charging के समय क्या ध्यान रखना है adapter को कितनी देर तक charge में लगाना है यह सारे information power on power off यह सारे safety guide के अंदर आपको मिल जाएंगे और यह है हमारी quick guide quick guide में आपको पता चलेगा कैसे phone को use करना है कहां पे हैं कौन से buttons कौन कौन सी चीजों को use करने के लिए हमें इस quick guide को use करना है तो यह है आपका quick guide अब मैं दिखाऊंगी आपको most awaited OPPO A59 5G phone यह एक wrapper जो phone के ऊपर लगा है और इसके ऊपर लिखा है 90Hz sunlight display 33W Super VOC 5000mAh large battery 300W ultra volume mode अब मैं निकाल ले जा रही हूं अपनी phone को आप देख सकते हैं कितना glossy सा लोक है इसका एंड यह camera तो बहुत ही बड़े बड़े दिख रहे हैं बहुत ही wide है एंड AI camera इसके उपर लिखा हुआ है साथ में OPPO का logo बना हुआ है बहुत ही nice color है एंड आप देखिए यह है phone की screen एंड यह है इसका menu जिसमें कि आपको phone display पे कैसा दिखेगा क्या सारे app इसके उपर है photos, setting, financial pay, features, Netflix, Facebook, Amazon, Snapchat, Spotify, hot apps, hot games यह सारे आपको दिख जाएंगे इसके उपर एंड यह देखिए इस side से इसके लिए तो यह था आपका power button एंड इस तरफ यह है आपकी volume की इससे आप अपने volume को बढ़ा सकते हैं और इससे आप अपने volume को नीचे कर सकते हैं और यहां आप देख सकते हैं सिन को लगाने की जगए है इसमें आपको already cover दिया गया है जो cover हमने लगाया है इसके उपर एंड आप साथ में देख सकते हैं camera बहुत ही अच्छा दिख रहा है वैसे मैंने camera को test किया है एंड आपको pictures और images दिख जाएंगी की camera test करने पर कैसी image आती है साथ में आप देख सकते हैं यहां पर है काफी सारी apps एंड बाकी आपको मैं दिखाती हूं और क्या है इस box के अंदर box के अंदर है charger यह है charger 33 watt का super view सी charger देखिया सारे rules and regulations के साथ है यह है उसके साथ cable USB cable जिससे के आप अपने charger में लगा के phone को charge पर सकते हैं अब देखते हैं क्या क्या लिखा है box के ऊपर इस पर लिखा है 90 हर्ड सनलाइट डिस्प्रेइट थर्टी वाट सूपर वियो सी 5000 mAh लाज बाटरी एं 300 अल्ट्रा वॉल्यूम मोड तो 300 अल्ट्रा वॉल्यूम मोड है इसके अंदर बाकी जादा कुछ नहीं लिखा है box के अंदर आप पीछे देख सकते हैं इस पर यह सिल्क गोल्ड कलर का phone जो मैंने अभी यूज किया है साथ में यह है इसमें network जो की 5G मोड है LTFDD LTE TDD सारे bands available है सार की information लिखी हुई है सार certified है यह phone made in India है designed by OPPO है आप देख सकते हैं इस फोन को तो चलिए मैं बताती हूँ आपको OPPO A59 के pros and cons कितने लोग हैं जो जाना चाहते हैं कि क्या इसमें बहुत अच्छा है और क्या बिल्कुल भी अच्छा है तो चलिए करते हैं पहले कौन से स्टार यह phone बिल्कुल भी गेमिंग के लिए अच्छा नहीं है And second thing इसमें बहुत सारे unwanted app है third parties आपको इसके अदर डाला गया है जिससे sometimes आपको लग सकता है phone यह बहुत boring Because अगर जो app हमारे काम की नहीं होती हम उन्हाप्स को अपने phone में नहीं रखना चाहते हैं तो यह दोस्तों मेरे review cons के लिए अब करते हैं discussion pros की सबसे पहले यह है affordable 5G network का phone 90 hertz display for smooth visual इन्होंने 90 hertz की display दी है आपके smooth visual के लिए इसके अंदर है ample 128 GB की memory internal जो की बहुत easily expand हो सकती है 1 TB तर 5000 mAh battery with 33 watt fast charging side mounted fingerprint scanner भी इसके अंदर है तो यह थे वो jar points जो मुझे रखते हैं इसके अंदर है pros और cons को मैंने आपको बता ही दी तो friends मैंने रिखाया आज आपको A59 OPPO के 5G model की unboxing I hope आपको पसंद आई होगी मैंने अपनी तरफ से आपको वो pros and cons भी बता है साथ मैं आपको अपना review भी दिया अगर आपको मेरी यह video अच्छी लगी तो please like, subscribe and comment and आज की लिए, thank you, bye bye!